रविवार को भारत ऑस्ट्रेलिया से फाइनल मैच हार गिया इस मैच को लेकर बड़ी उमीदे पुरे देश को थी तमाम क्रिकेट फैंस को थी कि दस मैच लगातार जीतते आ रही भारतिय टीम कल जब फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उतरेगी तो वर्ल्ड कप हमारा होगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ और भारत इस मुकाबले को हार गई इस हार के बाद एक ऐसा भावनाओं का सहलाब उम्ड़ा जिसमें हर किसी भारतिय के आँखों में आसू थे दिल में गम था और उस सब के बाद अब लगातार सोशल मीडिया पर जहां एक तरफ भारतिय टीम का होसला बढ़ाने की कोशिश हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ उनकी आलोचना भी जम कर की जा रही है और इस आलोचना में रोहित की कप्तानी से लेकर उनके उस खेले गए शौट तक को भी जिम्मेदा ठहराया जा रहा है तो तमाम तरहें की चर्चाएं इस वक्त सोशल मीडिया पोर हो रही है लेकिन सब के बीच एक शब्द ट्रेंड कर रहा है वो शब्द है पनोती और ये पनोती शब्द किसके लिए कहा जा रहा है वो दरसल परधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कहा जा रहा है कि इस हार की पनोती अगर कोई है तो वो परधान मंतरी नरेंद्र मोधी है तो सोशल मीडिया पर लगातार जो आलोचक हैं खासतोर से बीजेपी और परधान मंतरी नरेंद्र मोधी के तो वो इस पनोती शब्द को ट्रेंड करा रहे हैं लगातार अलग अलगतर है कि कर्मेंट्स जो हैं उस मैच को लेकर हो रहे हैं क्योंकि इससे पहले चंद्रियान दो की जब लॉंच हो नहीं थी जब चंद्रियान दो चंद्रमा पर पहुचना था तो वो असफल रहा था और उसके बाद भी ये शब्द काफी ट्रेंड हुआ और एक बार फिर से इस फाइनल मुकाबले के बाद परधान मंतरी नहींद्र मोधी को लेकर इस तरह से एक निशाना साधा जा रहा और लगातर जो है आलोचक आलोचना कर रहे हैं परधान मंतरी नहींद्र मोधी इस मैच के दोरान स्टेडियम में ही मौजूद थे और जब इस बात की जानकारी शनिवार को लगी थी कि परधान मंत्री नरेंदर मोधी इस फाइनल मुकाबले में मुखहती थी के तोर पर रहेंगे उसी दोरां से ये शब्द ट्रेंड करने लगा था और अब इस पूरे मामले में राजनीती भी शुरू हो गई है लगातार विपक्ष राधन मंत्री और आरजेडी नेता सुरेंदर राम ने तंज कसा है पर धान मंत्री नरेंदर मोधी पर और उने हार का जनरेटर तक बोल दिया है इसी में एक और नाम सामने आया है वो है संजयराउत जो कि उधव गुट के नेता है और सांसद है उन्होंने दावा किया है कि अगर फाइनल मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम या कोलकेता के इडन गार्डन में होता तो भारते टीम विश्व विजेता बन सकती थी संजेराउत ने ये आरोप भी लगाया है कि सरदार बल्लभाई स्टेडियम का नाम बदल कर नेंदर मोदी स्टेडियम बना दिया ताकि भारत अगर वर्ल्ल कप जीते तो ये संदेश जाए कि नरेंदर मोदी स्टेडियम में परधान मंत्री नरेंदर मोदी थे इसलिए विश्व कप में उन्हें जीत हासिल हुई है इसलिए के आरोप लगातार अब सोचल मीडिया पर देखने को मिल रहा है इस सब के बीच जो बीजेपी के समर्थक है वो भी एक प्रियंका गांधी का वीडियो ढून लाए है अभी हाल ही में प्रियंका गांधी ने एक रैली के दोरान बयान दिया था कि 1983 में जब भारतिय टीम ने विश्व कप जीता था तो वो बेहत खुश हुई थी और उन्होंने भारतिय टीम को अपने घर पर बुला कर चाय भी पिलाई थी और आज उनका जनम दिन है और ऐसे में भारतिय टीम एक बार फिर से ये विश्व कप जीतेगी ये दावा उन्होंने इस वीडियो में किया था तो अब जो बीजेपी के समर्थक है प्रधानमंत्री नयंद मोदी के समर्थक हैं वो इस वीडियो के जरिये सवाल कर रहे है कॉंग्रेस से कि क्या इंदरा गांधी भी पनोती है इस पनोती को लेकर अब लगातार दोनों ही तरफ से आरोप लगाए जा रहे है तंज कसा जा रहा है और सोशल मीडिया पर ये शब्द लगातार ट्रेंड हो रहा है आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स कर जबूर बताएं